हेलो दोस्तों, आज हम ऐसे सेलिब्रिटीज़ के बारे में जानेंगे जो आने वाले साल में शादी के बंधन में बंधने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1, बॉलीवुड के पॉपुलर और रोमांटिक कपल Ranbir kapoor और Alia Bhatt, या फिर ये कहे आलिया Ranbir kapoor, इनका कहना है कि ये दोनों 2021 में ही शादी कर लेते, पर कोरोना काल की वजह से नहीं कर पाए। रणबीर और आलिया ने कंफर्म किया है कि उन दोनों की मैरिज 2022 में हो जाएगी। फिलहाल हमें रणबीर और आलिया दोनों साथ में उनकी 2022 में आने वाली मोस्ट अवेटेड मूवी ब्रह्मास्त्र में दिखेंगे, जिसमें अमिताभ बच्चन, मौनी रॉय और नागार्जुन जैसे एक्टर भी मौजूद होंगे। लगता है रणबीर और आलिया के लिए 2022 लाइफ चेंजिंग ईयर होगी, क्योंकि 2022 में ही बिग बजट मूवी ब्रह्मास्त्र आ रही है और 2022 में ही इन दोनों ने शादी करने का फैसला किया है। आप लोगों को क्या कहना है इस पे हमें comment में ज़रूर बताएं। नंबर 2, कियारा और सिद्धार्थ। ये दोनों हाल ही में हमें ऑन स्क्रीन शेरशाह मूवी में साथ में दिखे और ये मूवी काफ़ी हिट भी रही। काफ़ी लंबे टाइम से कियारा और सिद्धार्थ के रिलेशन के चर्चे हैं, पर दोनों ने कभी भी पब्लिकली एक्सेप्ट नहीं किया अपने रिलेशन को। पर कियारा और सिद्धार्थ की क्यूट केमिस्ट्री उनके फैंस की नज़रों से कहाँ छुपने वाली थी। इसमें कोई शक नहीं है कि दोनों साथ में काफ़ी अच्छे दिखते हैं। हाल ही में मीडिया ने सिद्धार्थ से सवाल पूछा कि आप कब शादी कर रहे हैं, जिस पर सिद्धार्थ ने जवाब दिया, मैं और कियारा कब शादी कर रहे हैं ये हम नहीं बता सकते, क्योंकि शादी का एक सही टाइम होता है और हम दोनों को ही अभी नहीं पता कि वो सही टाइम कब आएगा। सिद्धार्थ ने ये भी बोला कि जब वो सही टाइम आ जाएगा वो सभी को इन्फॉर्म कर देंगे। इस बात से तो साफ हो गया है कि सिद्धार्थ और कियारा रिलेशन में हैं। वैसे आपको इनकी जोड़ी कैसी लगती है हमें comment में ज़रूर बताएं। नंबर 3, Sara Ali khan. हाल ही के इंटरव्यू में सारा ने बोला कि वो जल्द ही शादी के बंधन में बंध जाएगी, पर वो सिर्फ उसी लड़के से शादी करेगी जो लड़का शादी के बाद सारा के घर में रहेगा, उनकी माँ अमृता सिंह और उनकी फैमिली के साथ। सारा का कहना है कि उनकी माँ सिंगल पेरेंट है और मेरी माँ अकेले ही मुझे और मेरे भाई को पाला है, इसलिए मैं बुढ़ापे में मैं अपनी माँ को छोड़कर कहीं नहीं जाऊँगी। आगे सारा ने बोला कि सिर्फ लड़कियां ही क्यों शादी के बाद अपना घर छोड़कर जाए। इससे तो साफ पता चल रहा है कि सारा अपनी माँ से बहुत ज़्यादा प्यार करती है। आप लोगों को क्या लगता है, ऐसा दूल्हा क्या सारा को मिलेगा? हमें comment में ज़रूर बताएं। नंबर 4, दिशा और टाइगर एक दूसरे को काफ़ी सालों से डेट कर रहे हैं और दोनों से ही रिलेशन के बारे में पूछे जाने पर ब्लश करने लगते हैं। एक इंटरव्यू में जैकी श्रॉफ से उनके बेटे टाइगर और दिशा के बारे में पूछे जाने पर जैकी ने जवाब दिया कि टाइगर की पहले ही शादी हो चुकी है उसकी करियर के साथ, अभी किसी और के साथ शादी करना डिस्ट्रैक्शन होगा।
टाइगर से उनकी शादी के बारे में पूछे जाने पर टाइगर ने जवाब दिया कि मैं जब शादी करूंगा सभी को इन्फॉर्म कर दूंगा, अभी तो शादी का प्लान नहीं है। दिशा से भी पूछे जाने पर उन्होंने भी यही जवाब दिया, पर 2022 में टाइगर और दिशा की शादी हमें देखने को मिल सकती है। Number 5, Aadar Jain and Tara Sutaria. Aadar और तारा पहली बार दिवाली पार्टी में मिले, वहीं से दोनों फ्रेंड्स बने। आदार जैन Ranbir kapoor के कज़न है। तारा कपूर्स पार्टी में आदार जैन के साथ दिखी, वहीं से रूमर फैलना स्टार्ट हुआ कि आदार जैन और तारा रिलेशनशिप में है। आदार की माँ से आदार और तारा के रिलेशन के बारे में पूछे जाने पर आदार की माँ ने बोला कि आदार को जो भी पसंद है वो मुझे पसंद है। आदार और तारा ने अपने रिलेशन को पब्लिक कर दिया है और ख़बर आ रही है कि दोनों जल्द ही शादी करने वाले हैं। और ये भी खबर आ रही है कि Ranbir kapoor और Alia Bhatt से पहले आदार और तारा की शादी होगी 2022 में। इन सेलिब्रिटीज़ की शादियों का फैंस को इंतज़ार रहेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और ऐसे ही अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।